Hello students, this is your EVS class. Today we will read chapter 6, Birds. Birds मतलब चिरिया. Birds are animals whose bodies are covered with feathers. They live on land, on trees and near seas or fresh water bodies. Birds have a pair of wings and feet. Some commonly seen birds are crow, sparrow, hens, dubs, and eagles. Birds का दो एक जोड़ा उइंग है और पैर है तो यह जो है कमुनले हम लोग जो बार्ड को हमेशा देखते हैं. क्रो, sparrow, hen, dubs, pigeon, eagle, आदी. Almost all birds can fly. Some of us think that any animal that has wings is a bird. ज्यादा तर बार्ड उड़ सकता है. लेकिन हम लोग सोचते हैं कि जिस animal का उइंग है, वो भी बार्ड है. Bats and flies have wings and can fly, but they are not birds. Bats and flies जो है उसका उइंग है. वो उड़ भी सकता है लेकिन वो बार्ड नहीं है. Features of bird. The body of a bird divided into three parts. Head, trunk and tail. They have two pairs of limbs, wings toward the front and leg at the back. तो bird का जो है, तीन हिसा में उसको सरीर को बाटा गया है. एक हेड है, हेड, trunk and tail. उसका जो है, दो जो रा लीम है. उइंग जो है, उसका wing toward the front and leg at the back. उसका पीछे, उइंग के पीछे में उसको क्या है? उसका पैर है. उसका हैंड नहीं होता है. बार्ड का हैंड नहीं रहता है. बार्ड है, उसका दो आख है, टो आइस, वन बीक and नो तीक. उसका दाद भी नहीं है. एक चोच है, दो आख है. दे हैव डिफेरेंट टाइप्स अप लेक्स विट साल क्लोज. और दे यूज दे यूज दियार क्लोज टू पर्च और ब्रांचेस, इसका जो लेक है, इस तरह का है, उसका लेक में एक तरह साल क्लोज आता है, और जिसके कारण वो टाहनी को, गाज का पेर का टाहनी को पकर के रख सकता है, और जमीन को भी खरोज सकता है. बार्ड एक देते हैं, विंग्स, बार्ड हैब स्पेशल फिचर्स देट हेल्प देम फ्लाइप्स, बार्ड का जो सरीर बार्ड बार्ड का बना हुआ रहता है, बना हुआ है, और उसके विंग के साहता से उर सकता है, बार्ड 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 बार टाम 다हते बिस्तों पुलें को जो सब्सक्राइब करने अधर को 1 पा फिर सेटेपन शरा है नागे ब्लाइब के वान शडह हुछ तो इसकी वरें बहुत light होता है, इस विसको light बनाते है M determine halka होता हो.. हुग, इसलिए उससरी हलका होता है और वह बहुत भारी नहीं होने के करण वह खुआ हो उडर पाता है बड्स लाइक क्लें, रेड नौट और प्लाइ लॉंग दिस्टेंस, यह कुछ बड्स है जो बहुत दूर तक उर जाते हैं जैसे रेड नौट प्लाइक क्लें, पीकॉक and हैं प्लाइ सौ्ट दिस्टेंस, इगल ग्ल वैट श्टोक अर भाल्चर प्लाइब भीड़्ी हाइए यह जो है एगल वाल्चर यह बहुत स्काई में बहुत उचाता कुरते है स्पेरो पेलिकैन एन बुलबुल फ्लाई लो बुलबुल पेरो स्पेरो यह सब नीचे में उठता है not all birds that have wings and feather can fly तो बुला कि जो some birds not all birds that have wings and feathers can fly तो कुछ हर बाद को जो विंग जिसका विंग नहीं है लेकिन feather है तो मनें नहीं है कुछ बाद है सब हर बाद को विंग नहीं है लेकिन ऐसा फेदर है तो जो उठ सकता हूँ उठ भी सकता हूँ नहीं रहने से भी उठ सकता है ऐसा कुछ भी कुछ बाद है जो बाद को सरीफ उइंग ही होना ज़रूरिया है उइंग हने से जोड़ेगा कुछ जैसे पेंगुइन इमू इसा उड नहीं पाता है कि उसका सरीफ बहुत भाड़ी होता है इसी का उड नहीं पाता है तो आप लोग को हम इतना दूर पढ़ा दिये इसके बाद हम आप लोग को आधा पढ़ा देंगे आज इतना दूर पढ़ा दिये थैंक्यू पढ़ लिजेगा